प्रदेश के नागरिक अपनी छोटी छोटी समस्याओं के लिए परिशान नहों इसके लिए प्रदेश सरकार ने हर मंगलवार जनसुनवाई की शुरुआत की लेकिन सुबे के बेठे सरकारी अधिकारी करमचारी सीम सिवराज की मंसा को पतीला लगा कर जनसुनवाई को मजाग बनाने में जूटे हैं मुख्यमंद्री सीवरस्य चोहान कई मंचों से सरकारी अधिकारी कर्मचारी को शुशाषन का पड़ा चुके हैं लेकिन इसके बाद भी सरकारी कर्मचारी मनमानी करने से बाज नहीं आ रहे हैं ऐसा ही एक नजारा खरगाउन जिले के सेगाउं जिनपत पंचायत में देखने को मिला जहां मंगलवार की जनसुनवाई के दोरान अधिकारी कर्मचारी नदारत रहे वही कारियले पर ताला जड़ा देख आवेदक निराशो कर लोड़ गए आपको बता दे कि SW24 न्यूस चेनल दौरा तेविस फरवरी को मंगलवार की जनसुनवाई बनी मजाग को लेकर प्रमुखतास से प्रसारित किया गया था उस दिन दफ्तर का दर्वाजा तो खुला था वह अधिकारी नदारत थे लेकिन फिर मंगलवार को अंधेर नगरी चोपट राजा की तरह दो फर बारा बज़े जनसुनवाई केंद्र पर दर्वाजा बन मिला लोग आवेदन लेकर अधिकारियों को ढूंते रहे लेकिन जब कोई अधिकारी करमचारी दिखाई नहीं दिया तो उनका गुस्सा फुट पड़ा सेगां से संजेज जैसवाल की रिपोर्ट कोई मिला यहां पर कोई नहीं साड़े आड़ बज़े बेटा हुए क्या लाम लिखते हैं राके से दो क्या आप आज जनसुनवाई में आया था मैं आज जनसुनवाई में ग्राम जो पानी की समश्या को लेकर आया था आवेदन देने लेकिन अभी तक जो है एक बजने के स है और आज जनसुनवाई में किसले आयाता है अफिस्के पारशानी के लिए और यह नहीं आपका आवेदन देन आया था आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना फुले